आप सभी को महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। फ्रेंड्स, महाशिवरात्रि का हिंदू धर्म में बहुत अधिक महत्व है। महाशिवरात्रि के पूजा करने से भगवान शिव शंकर अति प्रसन्न होते हैं और मनोवांछित फल देते हैं। तो महाशिवरात्रि के व्रत में व्रत कथा सुनी जाती है। आज की वीडियो में मैं आपको महाशिवरात्रि की व्रत कथा सुनाऊंगी। तो चलिए व्रत कथा शुरू करते हैं। व्रत कथा सुनने के लिए हम अपने राइट हैंड में यानी कि सीधे हाथ में चावल और फूल ले लेंगे। खाली हाथ कभी भी कोई भी कथा नहीं सुनी जाती है, तो आप चावल के दाने ले सकते हैं या फूल ले सकते हैं। उसके साथ ही हम कथा सुनेंगे। प्राचीन समय में एक बहेलिया रहता था जो नित्य प्रतिदिन अनगिनत निरापराध जीवों को मारकर अपने परिवार का पालन पोषण करता था। एक बार पूरे जंगल में विचरण करने पर भी जब उसे कोई शिकार नहीं मिला तो वो व्याकुल हो उठा। व्याकुल होकर वह एक तालाब के किनारे चला गया। उस तालाब के किनारे एक बेलपत्र का वृक्ष था जिसके नीचे शिवलिंग स्थापित था। बहेलिया उस वृक्ष की शाखा पर चढ़कर बैठ गया और आसपास देखने लगा कि कोई पशु आए तो मैं उसका शिकार कर लूं। शाखा पर बैठकर वह बहेलिया बेलपत्र के पेड़ तोड़ते हुए नीचे गिराने लगा। इस तरह से वो बेलपत्र जो तोड़कर वो नीचे गिरा रहा था वो शिवलिंग के ऊपर चढ़ते रहे और पूरा शिवलिंग बेलपत्र से ढक गया। दिन भर की भूख से व्याकुल उस बहेलिए का इस प्रकार शिवरात्रि का व्रत हो गया। कुछ रात बीत जाने पर एक गर्भवती हिरणी उधर से गुजरी। बहेलिया उसको मारने के लिए तैयार हो गया। झिझकती व्याकुल हिरनी दीनवाणी से बोली, हे व्याध, मैं गर्भवती हूँ, प्रसव की बेला समीप है, इसलिए इस समय मुझे मत मारो। मैं प्रजनन क्रिया के बाद शीघ्र ही आ जाऊंगी। बहेलिया उसकी बातों को मान गया। वह मान गया और उसे जाने दिया। थोड़ी रात गुजरने के बाद एक और हिरनी उस स्थान से गुजरी। बहेलिए के निशाना साधते ही हिरनी भी निवेदन करने लगी कि मैं अभी ऋतु क्रिया से निवृत्त सकामा हूँ, इसलिए मुझे पति समागम करने दीजिए, मारिए नहीं। मैं मिलने के पश्चात स्वयं तुम्हारे पास आ जाऊंगी। बहेलिया ने उसकी बात स्वीकार कर ली और उसे भी जाने दिया। रात्रि की तृतीय बेला में एक तीसरी हिरनी छोटे छोटे बच्चों के साथ उसी जलाशय पर पानी पीने आई। बहेलिए ने उसे देखकर धनुष बाण उठा लिया। तब वह हिरनी बोली कि हे व्याध, मैं इन छोटे छोटे बच्चों को इनके पिता के संरक्षण में छोड़ाऊं, उसके बाद आप मुझे मार देना, अभी मुझे मत मारो। बहेलिए ने दीन वचनों से प्रभावित होकर उसे भी छोड़ दिया। प्रातःकाल के समय एक मांसल बलवान हिरन उस सरोवर पर आया।
बहेलिए ने उसे मारने के लिए धनुष उठाया। यह क्रिया देखते ही हिरण ने कहा, हे व्याध, मुझसे पूर्व आने वाली तीन हिरणियों को तुमने मारा है तो मुझे भी मारिए, अन्यथा अगर वे तुम्हारे द्वारा छोड़ दी गई हैं तो मुझे मिलकर आने पर मारना, मैं उन्हीं का सहचर हूँ। हिरण की करुणा भरी बात सुनकर बहेलिए ने उसको भी छोड़ दिया। दिन भर उपवास, पूरी रात जागरण तथा शिव प्रतिमा पर बेल पत्र चढ़ाने के कारण उसका हृदय परिवर्तन हो गया। उसका मन निर्दयता से कोमल हृदय में बदल गया। हिरण परिवार को लौटने पर भी न मारने का निश्चय कर लिया। भगवान शंकर के प्रभाव से उसका हृदय इतना पवित्र और सरल हो गया कि वह अहिंसावादी बन गया। उधर हिरणियों से मिलने के पश्चात हिरण ने बहेलिए के पास आकर कहा कि हे व्याध, अब आप मुझे मार सकते हो। बहेलिए की आंखों से आंसू छलक गए। पहले के किए हुए कर्मों पर उसे पश्चाताप होने लगा। इस पर स्वर्गलोक से देवताओं ने भी बहेलिए की सराहना की तथा भगवान शंकर ने दो पुष्प विमान भेजकर बहेलिए तथा मृग परिवार को शिवलोक का अधिकारी बना दिया। अनजाने में ही सही महाशिवरात्रि का व्रत करने से महापापी बहेलिए को भी स्वर्गलोक की प्राप्ति हुई। हे शिवशंकर भोले भंडारी, जैसे आपने उस बहेलिए का उद्धार किया वैसे ही इस कहानी को कहते सुनते हुकारा भरते सब पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना और सबका उद्धार करना। ये थी महाशिवरात्रि की व्रत कथा। व्रत कथा सुनने के बाद जो हाथ में फूल और चावल के दाने लिए हैं ये हम भगवान शिव शंकर को समर्पित करेंगे। तो इस तरह से हमारी महाशिवरात्रि की व्रत कथा पूर्ण हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको ये कथा पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ओम नमः शिवाय। राधे राधे।